डेली, वीकली और मंथली राशिफल के साथ साथ ज्योतिष, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिष आचार्य आप सभी का मेरे चैनल पे पुनः स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो शुक्र महाराज के राशि परिवर्तन के बारे में है जो 15 फरवरी 2023 को भारतीय समय के अनुसार शाम सात आठ बजे के आसपास होगा। शुक्र महाराज अपना राशि परिवर्तन करेंगे और अपनी उच्च की राशि यानी कि मीन में प्रवेश कर जाएंगे। और ना केवल वो राशि परिवर्तन कर रहे हैं, उच्च के हो रहे हैं, बल्कि बृहस्पति के साथ उनकी युति भी हो जाएगी। बृहस्पति स्वराशि में है, अपनी राशि में है और शुक्र उच्च के हैं। ऐसा संयोग अब 12 साल बाद होगा, क्योंकि अप्रैल में बृहस्पति का भी राशि परिवर्तन हो, हो जाएगा। और ये जो युति है कि जहाँ पर शुक्र उच्च के हैं और बृहस्पति अपनी राशि में है, ये दोबारा 12 साल बाद होगी। तो आप समझ सकते हैं कि इस युति का महत्व कितना बढ़ जाता है। ये दोनों ही नैसर्गिक शुभ ग्रह हैं, इनको नेचुरल बेनिफिक प्लेनेट कहा जाता है। बाकी जो प्लैनेट्स हैं वो कुंडली के हिसाब से बदलते हैं कि आपके लिए अच्छे हैं बुरे हैं, इनको नैसर्गिक शुभ ग्रह कहा जाता है। एक देवगुरु हैं, एक दैत्य गुरु हैं। तो इनका योग आपस में अच्छी पोजीशन में कई लोगों के जीवन में बहुत पॉजिटिव बदलाव लाएगा। और इस वीडियो में हम इन्हीं सब चीज़ों पर चर्चा करेंगे। कहाँ से देखिए राशिफल, जैसा मैं हर बार कहता आया हूँ, लग्न और चंद्र राशि से अलग अलग राशिफल नहीं बन सकते, क्योंकि राशिफल एकदम सामान्य आधार पे होते हैं और गोचर की स्थिति पे होते हैं। मेरे हिसाब से अगर आपको अपना लग्न पता है, लग्न से ऑब्जर्व करेंगे बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे, रिलेटेबल रिजल्ट मिलेंगे। सेकंड ऑप्शन, इनकेस जिनको अपना लग्न नहीं पता, अपनी चंद्र राशि से इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। एक गाइडलाइंस ही होती है राशिफल, आपकी कुंडली का विश्लेषण नहीं होता। हर लग्न के साथ उपाय भी मैं बताता चलूंगा। तो शुरुआत करते हैं इस महत्वपूर्ण राशिफल। शुरुआत मेष से करते हैं। आपके लिए शुक्र धन स्थान के स्वामी हैं, आपके लिए शुक्र सप्तम भाव के स्वामी हैं और आपके लिए शुक्र बारहवें स्थान में जाकर एग्जॉल्टेड हो गए हैं। वहां पर बृहस्पति के साथ बैठे हैं जो विपरीत राजयोग बना रहे हैं। बहुत ही अच्छा संयोग हो रहा है आपके लिए। एक तो बृहस्पति विपरीत राजयोग बना रहे हैं, दूसरा शुक्र वैसे भी बारहवें स्थान में बहुत अच्छा रिजल्ट देते हैं और उच्च के हो गए हैं। धन स्थान के स्वामी बारहवें में है, यानी कि बाहर से संबंधित काम करना चाहते हैं, बाहर जाना चाहते हैं धन कमाने के लिए, बहुत अच्छा समय है। धन स्थान के स्वामी अपने से ग्यारहवें में बैठे हैं, यानी कि इनकम के सोर्सेस, पैसा अचानक से बढ़ेगा।
सप्तम के स्वामी नवम के साथ बारहवें घर में बैठे हैं। अगर आप विदेश यात्रा करना चाहते थे तो इसके लिए ये बहुत ही शुभ समय है। इसके साथ ही क्योंकि सप्तम के स्वामी शुक्र हैं, शादी के कारक शुक्र हैं और वो बृहस्पति के साथ बैठे हैं, तो जिन लोगों की शादी में कुछ विघ्न आ रहे थे उन विघ्नों को दूर करने के लिए ये जो एक महीने का समय है, 12 मार्च तक यहीं पे रहेंगे शुक्र, तो ये एक महीने का समय शादी में आ रही प्रॉब्लम्स को, वो दोनों तरह की हैं, जो मैरिड लाइफ है उनकी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए भी, और जो जिनकी शादी नहीं हो पा रही थी, कुछ विघ्न आ रहे थे, उनकी प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। क्योंकि शुक्र बारहवें घर में बैठे हैं, आपको लग्जूरियस चीज़ों का भोग कराएंगे, आपकी इच्छाएं पूरी करेंगे। सबसे अच्छी पोजीशन होती है शुक्र की बारहवें घर में, किसी भी राशि में हो, और यहाँ तो एग्जॉल्टेड हैं, उच्च के हैं और बृहस्पति के साथ बैठे हैं। शुक्र क्योंकि धन स्थान के स्वामी है, बृहस्पति क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी है और बैठे हैं बारहवें घर में, यानी कि जो फॉरेन का स्थान है। जो लोग ऑलरेडी फॉरेन में हैं, जो इंडिया के लोग हैं, फॉरेन में सेटल्ड हैं, काम करते हैं, उनके लिए जो टाइम है बहुत अच्छा है। आपको नई जॉब चाहिए थी, आपको कुछ भी अच्छा प्राप्त करना था, वो बहुत अच्छा है, क्योंकि जब भी नवम भाव के स्वामी बारहवें में होते हैं तो उन व्यक्तियों का बाहर जो है वो भाग्य चमकता है। और जब यहाँ पे शुक्र का भी यहाँ पे लेना देना आ गया, जो धनस्थान के स्वामी है, आपके लिए समय बहुत अच्छा है। रिलेशनशिप पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ेगा, रिलेशनशिप में जो अनस्टेबिलिटी आ रही थी दूर होगी। और क्योंकि सप्तम भाव में केतु है, प्रॉब्लम्स तो चल रही होगी मैरिड लाइफ में, लेकिन अब क्योंकि सप्तम से छठे में दो शुभ ग्रह बैठे हैं, यानी कि मैरिड लाइफ को ठीक करने के लिए ये जो समय है बहुत अच्छा है। हर तरह की कंपेटेबिलिटी अच्छी रहेगी। स्टूडेंट्स के लिए भी बहुत अच्छा समय है। ओवरऑल बहुत शुभता दिख रही है। सेहत का ध्यान रखिएगा, जिनको डायबिटीज़ है उनको प्रॉब्लम बढ़ सकती है, और जो डायबिटीज़ के एकदम बॉर्डर लाइन पे थे उनके लिए भी कोई दिक्कत हो सकती है, और आंखों की परेशानी भी आपको तंग करेगी। तो आपके लिए शुक्र का राशि परिवर्तन हो, बृहस्पति महाराज के साथ उनकी युति हो, सब कुछ बहुत अच्छा दिख रहा है। धन के संदर्भ में, करियर के संदर्भ में, बिजनेस के संदर्भ में, हर चीज़ में ये शुभतापूर्ण दिख रहा है। इस समय का लाभ उठाइएगा। उपाय क्या करना है? ओम शुक्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करके आपको चीनी का दान करना है। Taurus यानी कि वृषभ की तरफ आपके लिए तो इतना शुभ है ये जो राशि परिवर्तन है जिसका कोई जिसकी कोई लिमिट ही नहीं है। कारण क्या है? आपके लग्न के स्वामी हैं, प्रथम स्थान के स्वामी हैं, आपके छठे भाव के स्वामी हैं, बैठे हैं लाभ स्थान में, लाभ स्थान के स्वामी के साथ। सबसे पहले लग्न के स्वामी लाभ स्थान के स्वामी के साथ बैठे हैं, उच्च के हो गए हैं, लाभ स्थान के स्वामी अपनी राशि में है। ये जो समय है ये लाभ के लिए है, हर तरह के लाभ के लिए। जब ग्यारहवां भाव इतना अच्छा, इतनी अच्छी तरह से इम्पैक्टेड होता है, इच्छाएं पूर्ण होती हैं, पैसा आता है, घर में लक्ष्मी आती है, घर में सुख सुविधा बढ़ती है, गाड़ियां, लग्जरीज, घर, जो भी ऐसी चीज़ें होती हैं जो भोग की होती हैं, भौतिक जीवन, हर चीज़ आगे बढ़ती है। ये जो स्थान है ये दसवें से दूसरा है, तो यहाँ पे इतने अच्छे ग्रहों का प्रभाव, यानी कि करियर में आपको आपका पैसा बढ़ सकता है, इनकम बढ़ सकती है, प्रमोशन हो सकती है। बहुत अच्छा समय है हर चीज़ के लिए, क्योंकि शुक्र छठे भाव के स्वामी है जो कि अर्थ त्रिकोण है, ये स्पेशली बता रहा है कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने के लिए बहुत अच्छा समय है। और क्योंकि जो छठा भाव है कहीं ना कहीं लीगल इश्यूज के लिए भी आता है, कुछ लीगल कॉम्प्लिकेशन चल रही थी उनको कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए, क्योंकि ये दोनों ग्रह जब साथ में आते हैं तो कॉम्प्रोमाइज़ करवाते हैं और अच्छे लेवल पर सेटलमेंट करवाते हैं। तो कुछ भी लीगल इश्यूज चल रहे थे उनको सॉर्ट आउट सॉल्व करने के लिए ये समय बहुत अच्छा है। बृहस्पति के साथ युति है और बृहस्पति आपके लिए अष्टम भाव के भी स्वामी हैं और यहाँ पर उनका लग्न के स्वामी के साथ योग हो गया, यानी कि अचानक से भी आपका धन लाभ हो सकता है। तो आपके लिए तो हर संदर्भ में करियर, बिजनेस, लव लाइफ में नया रिलेशनशिप बहुत आराम से स्टार्ट हो सकता है। रिलेशनशिप को अगर शादी की तरफ लेके जाना है, क्योंकि शुक्र और बृहस्पति मिलकर पंचम को देख रहे हैं और बृहस्पति की दृष्टि तो सप्तम पर भी है। वह लोग जो बहुत लंबे समय से रिलेशनशिप में थे उनको अगर अपने रिलेशनशिप को शादी में कन्वर्ट करना है, ये समय उनके लिए सबसे एप्ट है, सबसे अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। हर व्यक्ति Taurus के लिए जो आने वाला एक महीना है ये बहुत अच्छा है। इस महीने का आपको लाभ ही उठाना है। कई कार्य बनेंगे, रुके हुए कार्य बनेंगे, करियर हो, बिजनेस हो, पैसा हो, हर चीज़ में आपको पूर्णता दिखेगी। बहुत लाभ उठाइएगा। जहाँ तक एक नेगेटिव पॉइंट्स मैं कह सकता हूँ कि दोनों यहाँ पे बैठते हैं तो बहुत तेज़ी से इच्छाएं आपकी बढ़ेंगी, ये भी ले लूँ, वो भी ले लूँ, ये भी कर लूँ, वो भी कर लूँ, वहाँ पर कुछ गलती हो सकती है। इसके साथ ही कुछ हार्मोनल प्रॉब्लम्स तंग कर सकती है। उपाय क्या करना है आपको, ओम शुभ गुणाय नमः, ओम शुभ गुणाय नमः, शुभ गुण होते हैं, गुण से गुणाय हो गया, ओम शुभ गुणाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करना है। और किसी भी देवी मंदिर में जाकर, दुर्गा जी के, काली माता के मंदिर में जाकर किसी भी मिठाई का भोग लगाना है। ये उपाय कर लीजिएगा, आपके लिए अच्छा रहे। Gemini मिथुन, आपके लिए शुक्र राशि परिवर्तन करके आपके 10वें स्थान में आ जाएंगे और बृहस्पति के साथ युति होगी जो कि 10वें भाव के स्वामी हैं। यहाँ पर शुक्र जो है वो आपके 12वें घर के स्वामी हैं और पंचम भाव के स्वामी है। पंचम भाव के स्वामी 10वें में है, राजयोग बनता है, त्रिकोण का केंद्र से संगम हो रहा है। दूसरा एक और राजयोग बन रहा है क्योंकि पंचम भाव के स्वामी केंद्र के स्वामी के साथ योग बना रहे हैं। इसके साथ ही आपके लिए मालव्य योग बन रहा है। मालव्य योग पंच महापुरुष योग होता है। बृहस्पति ऑलरेडी पंच महापुरुष योग बनाकर आपके लिए बैठे हैं, यानी कि ये जो समय है ये कहाँ पे हो रहा है, 10वें स्थान पर। करियर, करियर का स्थान बहुत महत्वपूर्ण स्थिति में आ गया है। तो जॉब के संदर्भ में आपको नई जॉब प्राप्त करनी हो, आपको करियर में कोई इशू सॉल्व करने हो, नया रोल अपनाना हो, प्रमोशन के लिए बात करनी हो, ऑफिस पॉलिटिक्स को सेटल डाउन करना हो, हर चीज़ के लिए ये समय बहुत अच्छा है। देखिए, एक देवगुरु हैं, एक दैत्य गुरु हैं। ये व्यक्ति को स्किल भी देते हैं, मैनेजमेंट स्किल्स भी देते हैं और क्योंकि शुक्र हैं वो थोड़ा सा व्यक्ति को चालाक भी बनाते हैं। तो ये वो समय है जब कोई भी आपके करियर में दुविधा आ रही है उसको बहुत आराम से सॉल्व किया जा सकता है। नई अपॉर्चुनिटीज़ अवश्य आएंगी। जिनकी जॉब चली गई रिसेंटली उनके लिए जॉब प्राप्ति के लिए महीना बहुत अच्छा है और करियर में आगे बढ़ने के लिए बहुत अच्छा महीना है। शुक्र बारहवें घर के स्वामी हैं। जो लोग देश से बाहर जॉब प्राप्त करना चाहते थे या देश में रह के किसी बड़ी एमएनसी में काम करना चाहते थे या नया जॉब ढूंढना चाहते थे, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। और क्योंकि बृहस्पति आपके लिए दो केंद्रों के स्वामी हैं, यानी कि जॉब में अब स्थिरता भी आएगी और कहीं ना कहीं अपना नाम बनाने के लिए भी जो एक महीना है बहुत अच्छा है। क्योंकि बृहस्पति सप्तम के स्वामी भी है तो ये बिजनेस के लिए भी बहुत अच्छा है। और क्योंकि बृहस्पति दोबारा सप्तम के स्वामी है, सप्तम भाव शादी के लिए भी देखा जाता है और शुक्र शादी के कारक हैं, दोनों बहुत शुभ ग्रह हैं। तो जिनकी शादी की बात चल रही थी लेकिन घर वालों के कारण कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स आ रही थी, रुकावटें आ रही थी, ये सबसे अच्छा समय है उन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए। तो आपके लिए हर तरह से, हर रूप से ये जो शुक्र का राशि परिवर्तन है, बृहस्पति महाराज के साथ उनकी युति है, बहुत अच्छी दिख रही है। मालव्य योग पंचमहापुरुष बन रहा है, बृहस्पति ऑलरेडी हंस नाम का महापुरुष योग बनाकर बैठे हैं, तो ये बहुत रेयरली होता है। इस समय का उपयोग कीजिएगा। कार्य क्षेत्र में जो विघ्न आ रहे थे बहुत आराम से दूर होंगे। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के लिए। मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा है। और इसके साथ ही कहीं ना कहीं भाग्य भी आपका साथ देगा। कारण क्या है कि नवम भाव भाग्य का होता है, नवम से दूसरे में इतनी अच्छी पोजीशन हो रही है। हर भाव से जो दूसरा भाव होता है उसकी वृद्धि का होता है, उससे जो बारहवां स्थान होता है उसके लॉस का होता है। तो भाग्य की वृद्धि होगी, आपके पिताजी को भी कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है। दोनों मिलकर चौथे घर को देखेंगे, प्रॉपर्टी खरीदने के लिए, गाड़ी खरीदने के लिए, घर के मरम्मत के लिए, घर के रेनोवेशन के लिए, घर के ब्यूटिफिकेशन के लिए, हर चीज़ के लिए बहुत अच्छा है। तो आपके लिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है शुक्र का राशि परिवर्तन। एक नेगेटिव पॉइंट जो पिन पॉइंट कर सकता हूँ, बहुत लेड बैक हो जाएंगे। ये समय वो है जब जब दो ग्रह जो दो शुभ ग्रह दसवें में आ जाते हैं तो व्यक्ति का एटीट्यूड ऐसा हो जाता है कि चलो टाइम तो अच्छा चल रहा है, सब अच्छा हो जाएगा, और यहाँ पर गलती वह करता है, वो अच्छे टाइम का पूरा लाभ नहीं उठा पाता। एक यही नेगेटिव पॉइंट मैं पिन पॉइंट कर सकता हूँ, अदरवाइज सब कुछ ठीक होगा। सेहत की बात करूँ तो हार्मोनल कोई प्रॉब्लम है दिक्कत हो सकती है, नसों की प्रॉब्लम दिक्कत देगी, और अगर कफ वगैरह काफ़ी रहता है तो भी थोड़ी प्रॉब्लम बढ़ सकती है। उपाय क्या करना है, आपको इस मंत्र का जाप करना है 108 बार, ओम दैत्य गुरुवे नमः, ओम दैत्य गुरुवे नमः, क्योंकि शुक्र दैत्य गुरु हैं। इस मंत्र का 108 बार जाप करके आपको दुर्गा माँ को खीर का भोग लगा। कर्क, cancer, आपके लिए शुक्र का राशि परिवर्तन आपके नवम भाव में हो रहा है, एग्जॉल्टेड हो जाएंगे आ, क्योंकि आपके लिए शुक्र केंद्र के स्वामी हैं, त्रिकोण में जा रहे हैं, राजयोग बन रहा है। केंद्र के स्वामी त्रिकोण के स्वामी यानी कि बृहस्पति के साथ योग बना रहे हैं, ये भी राजयोग है। शुक्र लाभ स्थान के स्वामी भाग्य स्थान में है, ये अपने आप में एक लाभ योग है, लक्ष्मी योग है। तो कर्क के लिए तो बहुत अच्छे अच्छे योग बन रहे हैं। बृहस्पति ऑलरेडी राजयोग बनाकर बैठे हैं और अब दो नैसर्गिक शुभ ग्रह आपके कहाँ बैठे हैं, आपके भाग्य स्थान में बैठे हैं। जो भाग्य साथ नहीं दे रहा था, अगर नहीं दे रहा था, किसी की दशा अंतर्दशा बुरी चल रही थी, काम अटक रहे थे, जब भाग्य स्थान इतनी अच्छी तरह से गोचर में इंपैक्टेड होता है तो इरिस्पेक्टिव ऑफ दशा और अंतर्दशा समय अच्छा आता है, रुकावटें दूर होती हैं, भाग्य साथ देता है और व्यक्ति आगे बढ़ता है। तो ये समय आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। ये पिताजी का भी स्थान है, आपके पिताजी को भी अचानक से कोई लाभ हो सकता है। ये स्थान दसवें से नवम है, हो सकता है कार्य क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिले, लेकिन हो सकता है वो जॉब चेंज के साथ हो या स्थान परिवर्तन के साथ हो। शुक्र क्योंकि चौथे घर के भी स्वामी है, घर में कोई प्रॉब्लम्स आ रही थी उनको दूर करने के लिए बहुत अच्छा समय है। शुक्र क्योंकि लाभ स्थान के स्वामी है, यहाँ पर बृहस्पति के साथ उनका योग हो रहा है। कुछ भी आप अपने इनकम के सोर्सेज को अगर बढ़ाना चाहते थे, आप चाहते थे कि आपका एक डुअल इनकम हो जाए, वो आइडियाज़ भी आएंगे और बहुत जल्दी वो आप इम्प्लीमेंट भी कर पाएंगे। तो शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा दिख रहा है। यहाँ से बैठकर दोनों तीसरे भाव को देखेंगे। अगर भाई बहनों के साथ कोई प्रॉब्लम चल रही थी उसको सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा है। आपका भाग्य के साथ साहस भी साथ देगा और हो सकता है कोई धार्मिक यात्रा यात्रा किसी भी तरह की, क्योंकि तीसरा भाव नवम भाव दोनों ही इंपैक्टेड है, तो कोई यात्रा के भी आपके योग बन सकते हैं और किसी धार्मिक यात्रा के भी अचानक से योग बन सकते हैं। सप्तम से तीसरे में है, बिजनेस में अच्छे अच्छे आइडियाज आएंगे, बिजनेस की रुकावटें दूर होंगी। सप्तम से तीसरे में है, जो शादीशुदा लोग हैं उनके बीच में कम्युनिकेशन गैप दूर होंगे। पंचम से पंचम में है, संतान प्राप्ति के लिए बहुत अच्छा समय है, बहुत ही ज़्यादा शुभ समय है। जिनके जिन कपल्स को कंसीविंग में प्रॉब्लम आ रही थी, बहुत ही ज़्यादा ये शुभ समय है। आप ट्राई करेंगे कुछ ना कुछ अच्छा प्राप्त होगा। शादी में प्रॉब्लम्स आ रही थी, यानी कि शादी नहीं हो पा रही थी, क्योंकि ये स्थान भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, भाग्य स्थान है। अगर शादी नहीं हो रही थी, स्पेशली क्योंकि शुक्र शादी के कारक यहाँ पे हैं, तो वो बाधाएं भी आपकी दूर हो सकती हैं। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है, पंचम से पंचम, तो हर चीज़ में, क्योंकि दो शुभ ग्रह साथ में आ रहे हैं, हर चीज़ में शुभता ही बढ़ती हुई दिख रही है। इस समय का आप लाभ उठाइएगा, बहुत ही शुभ समय है, बहुत ही लाभकारी समय है। उपाय क्या करना है आपको, ओम शुभ गुणाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करना है और किसी भी देवी मंदिर में जाकर आपको बर्फी का भोग लगाना है। ये उपाय कर लेंगे, आपके लिए सब अच्छा रहे। Leo सिंह, आपके लिए शुक्र अष्टम भाव में जा रहे हैं और आपके लिए शुक्र वहां पर बृहस्पति के साथ योग बना रहे हैं। शुक्र उच्च के हो गए, बृहस्पति विपरीत राजयोग बना रहे हैं। अष्टम स्थान क्या है? अनिश्चितता का स्थान है, लेकिन जब दो शुभ ग्रह हैं तो अनिश्चितता में कमी आती है। अचानक से अच्छी न्यूज आना शुरू हो जाएगी। दोनों मिलकर धन स्थान को देख रहे हैं, धन अचानक से बढ़ सकता है। शुक्र दसवें घर के स्वामी हैं, अष्टम में बैठे हैं, जॉब में अच्छे बदलाव आएंगे। आपकी जॉब चली गई थी, आपको जॉब नहीं मिल रही थी, अचानक से कोई अच्छा ऑफर आ सकता है। और करियर में भी आगे बढ़ने के लिए बहुत अच्छा समय है, क्योंकि शुक्र जो दसवें भाव के स्वामी है, करियर का स्थान, वो बृहस्पति के साथ बैठे हैं। बृहस्पति विपरीत राजयोग बना के बैठे हैं। जो भी विघ्न आ रहे थे बृहस्पति उनको दूर करने के लिए आपकी सहायता करेगा। तो आपके लिए यानी कि Leo के लिए बहुत अच्छा दिख रहा है। शुक्र जो है वो अष्टम में आकर व्यक्ति को ज्ञान देते हैं, बहुत कुछ नया सीखने को आपको मिलेगा। लेकिन एक चीज़ कहूँगा, जो रिलेशनशिप में है और मैरिड लाइफ में है, आपका ध्यान बहुत भटक सकता है, डिस्ट्रैक्शंस बहुत आ सकते हैं, उस चीज़ का ध्यान दीजिएगा। अदरवाइज तो शुक्र का ये राशि परिवर्तन आपके लिए अच्छा ही प्रभाव देता हुआ दिख रहा है। सप्तम भाव से दूसरे में है, जो लोग बिजनेस करते हैं उनके लिए धन की वृद्धि बहुत तेजी से होगी। और क्योंकि सप्तम भाव से दूसरे में है, मांगल्य स्थान है, अगर मैरिड लाइफ में भी कोई प्रॉब्लम चल रही थी, आराम से उन चीज़ों को सॉर्ट आउट किया जा सकता है। पंचम से चौथे में है, यहाँ पे पंचम के स्वामी खुद यानी कि बृहस्पति है। रिलेशनशिप नया स्टार्ट हो सकता है अचानक से, और रिलेशनशिप की अनस्टेबिलिटी को दूर करने के लिए भी बहुत अच्छा समय है। वह स्टूडेंट्स जो कुछ भी रिसर्च बेस्ड स्टडीज करते हैं उनके लिए अच्छा समय है, और वह स्टूडेंट्स जो जॉब ढूंढ रहे थे, कारण क्या है कि पंचम भाव स्टूडेंट्स का है, दसवां भाव करियर का है। वह स्टूडेंट जो अपनी स्टडी कंप्लीट कर चुके थे, जॉब नहीं मिल रही थी, उनके लिए ये जो दो एक महीने का समय है बहुत अच्छा है। आपको बहुत ज़्यादा चांसेस है, अगर आपकी दशा अंतर्दशा नॉर्मल भी चल रही है, बहुत फेवरेबल भी नहीं है, आपको जॉब प्राप्ति हो सकती है। तो आपके लिए ये जो शुक्र का राशि परिवर्तन है बहुत शुभ दिख रहा है, इसका लाभ उठाइएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, हार्मोनल प्रॉब्लम्स और प्राइवेट पार्ट से जुड़ी कोई प्रॉब्लम तंग कर सकती है। उपाय है आपको ओम शुभ लक्षणाय नमः मंत्र का 108 बार जाप करना है और दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करना। कन्या Virgo, आपके लिए शुक्र नवम भाव के स्वामी हैं और धन स्थान के स्वामी हैं, योग कारक हैं, और इसके साथ ही वो बृहस्पति के साथ बैठे हैं।
शुक्र उच्च के हैं, बृहस्पति स्वराशि के हैं, दोनों ही केंद्र में हैं, तो बनते हैं दो पंच महापुरुष योग। पहला मालव्य शुक्र द्वारा, दूसरा हंस बृहस्पति द्वारा। अब इतना अच्छा योग तो बार बार नहीं होता। दोनों मिलकर लग्न को देखेंगे, ये भी बहुत महत्वपूर्ण चीज़ है। दो अच्छे, इतने अच्छे ग्रहों का प्रभाव लग्न पे है। लग्न क्या होता है? लग्न आपके जीवन का बीज होता है, लग्न आपके जीवन की स्टेबिलिटी होती है। सबसे महत्वपूर्ण चीज़ जो आपकी कुंडली में होता है वो लग्न भाव ही है। लग्न अच्छा तो सब कुछ अच्छा, लग्न खराब तो बहुत चीज़ें कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं। तो अब लग्न पर दो शुभ ग्रहों का प्रभाव है, यानी कि जीवन के दोष, कुंडली के दोष बहुत हद तक एटलीस्ट इस महीने तो कम हो जाएंगे। विघ्न दूर होंगे, सेहत अच्छी होगी, सेहत में जो प्रॉब्लम आ रही थी वो दूर होगी। इसके साथ ही क्योंकि सप्तम भाव में इतने शुभ ग्रहों का प्रभाव है, शादी, अगर आपकी शादी नहीं हो रही थी, ये जो एक महीने का समय है बहुत आराम से चीज़ें आगे बढ़ेंगी, बहुत जल्दी शादी भी हो सकती है। मैरिड लाइफ की प्रॉब्लम्स को दूर करने के लिए बहुत अच्छा समय है और कहीं ना कहीं ख्याति प्राप्त करने के लिए, पॉपुलर होने के लिए, अपना नाम बनाने के लिए जो एक महीने का समय है सबसे शुभ है। तो आपके लिए शुक्र का राशि परिवर्तन बहुत ही ज़्यादा शुभ प्रभाव देता हुआ दिख रहा है। भाग्य स्थान के स्वामी सप्तम में है, शादी अचानक से हो सकती है, भाग्य साथ देगा शादी करने के लिए। इसके साथ ही धन स्थान के स्वामी सप्तम में है, यानी कि जो लोग बिजनेस करते हैं, क्योंकि सप्तम भाव बिजनेस का है, धन की वृद्धि अचानक से हो सकती है। शुक्र क्योंकि चौथे भाव और सप्तम भाव के स्वामी के साथ है, चौथा भाव प्रॉपर्टी घर का है, सप्तम भाव चौथे से चौथा है, शुक्र का यहाँ पे योग हो गया, शुक्र योग कारक ग्रह है आपके लिए। प्रॉपर्टी से संबंधित कोई काम अटक रहा था, नई प्रॉपर्टी लेना चाहते थे, नई गाड़ी लेना चाहते थे, बहुत अच्छी क्वालिटी की कोई गाड़ी या बहुत महंगी गाड़ी कोई लेना चाहते थे, बहुत लंबे समय से आपका ये सपना था, उस सपने को पूरा करने के लिए भी ये समय बहुत अच्छा है। पंचम से तीसरे में है, स्टूडेंट्स जो भी प्रयास करेंगे उसमें सफलता मिलेगी और क्योंकि दोबारा पंचम से तीसरे में है, रिलेशनशिप में भी स्टेबिलिटी बहुत हद तक आएगी। तो शुक्र का राशि परिवर्तन आपके लिए बहुत अच्छा प्रभाव देने वाला है। एक नेगेटिव पॉइंट जो पिन आउट करूंगा कि किसी पर भरोसा मत कीजिएगा, कोई चालाकी आपके साथ इस समय में कर सकता है। सेहत के हिसाब से हार्मोनल डिसऑर्डर्स तंग करेंगे। उपाय है ओम शुक्राय नमः का 108 बार जाप करके आपको दुर्गा माता को आ, किसी भी फल का भोग लगाना है। चलते हैं तुला यानी कि Libra की तरफ। आपके लिए शुक्र खुद लग्न के स्वामी हैं और अष्टम भाव के स्वामी हैं और छठे भाव में बैठे हैं। वैसे छठे भाव में आना शुक्र का अच्छा नहीं होता, किसी भी लग्न के लिए यूजुअली अच्छा नहीं कहा जाता, नहीं माना जाता, क्योंकि सौम्य ग्रह हैं, अति सौम्य ग्रह हैं, अति शुभ ग्रह हैं, छठे भाव में आकर थोड़े पीड़ित हो जाते हैं। अच्छी चीज़ यह है कि वो वहाँ पे एक ऐसे ग्रह के साथ बैठे हैं जो बहुत शुभ है और विपरीत राजयोग बना रहे हैं, और शुक्र खुद क्योंकि अष्टम के स्वामी छठे में है, विपरीत राजयोग मैं कई बार बता चुका हूँ, छः आठ बारह के स्वामी जब छः आठ में हो, छः आठ बारह में होते हैं विपरीत राजयोग बनता है, तो शुक्र भी विपरीत राजयोग बना रहे हैं। तो भले ही पहले देखने से लगे कि हाँ शुक्र का यहाँ पे गोचर बहुत अच्छा आपके लिए नहीं होगा, लेकिन क्योंकि दो विपरीत राजयोग बन गए आपके लिए इसका प्रभाव बहुत अच्छा पड़ेगा।
विपरीत राजयोग छठे में लीगल केसेस बहुत आराम से सुलझ सकते हैं। अगर आपका डाइवोर्स केस चल रहा था, क्योंकि सप्तम से बारहवां है, अगर आपका डाइवोर्स केस चल रहा था वो चीज़ें बहुत आराम से सॉल्व हो सकती हैं। तीसरे भाव के स्वामी के साथ हैं, यानी कि प्रॉपर्टी, एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी, भाई बहनों के साथ, कजन्स के साथ कोई प्रॉपर्टी का इशू चल रहा था, वो प्रॉब्लम बहुत आराम से सॉल्व हो सकती है। और जो शत्रु आपको तंग कर रहे थे वो बहुत आराम से आप उनको टैकल कर लेंगे। एक कॉम्पिटिटिव स्पिरिट रहेगी और एक दृढ़ता रहेगी आपके अंदर कि कुछ भी हो, कम वॉट में मैं हर चीज़ को सॉर्ट आउट कर लूँगा या कर लूँगी। तो ये बहुत ही अच्छा आपके लिए दिख रहा है। ये अर्थ त्रिकोण भी है, दो छः दस अर्थ त्रिकोण होते हैं। तो अगर आपको नई जॉब चाहिए थी या जॉब में आ रही प्रॉब्लम्स को, जॉब में आ रहे ऑब्स्टिकल्स को आप दूर करना चाहते थे, तो उसके लिए भी जो एक महीने का समय है, इससे अच्छा समय आपको नहीं मिलेगा। हर तरफ से अच्छा दिख रहा है। जो थोड़े नेगेटिव पॉइंट क्या हो सकते हैं, क्योंकि लग्न के स्वामी है छठे में, तबीयत खराब हो सकती है अचानक से, हार्मोनल प्रॉब्लम, डायबिटीज़ यदि ऑलरेडी है बढ़ सकती है, शुगर आपकी, और जो बॉर्डर लाइन केसेस पे थे उनकी प्रॉब्लम बढ़ सकती है, आंखों के रोग हो सकते हैं। सेहत का ध्यान दीजिएगा। मैरिड लाइफ ठीक ठाक रहेगी, थोड़े झगड़े हो सकते हैं। लव लाइफ में वाणी पर बहुत कंट्रोल कीजिएगा। स्टूडेंट्स के लिए तो बहुत अच्छा दिख रहा है। तो आपके लिए हर तरफ से ऑलमोस्ट शुभ ही दिख रहा है। बिजनेस में पैसा आएगा लेकिन थोड़े खर्चे बढ़ेंगे। आपके लिए उपाय यह है कि आपको ओम शुक्राय नमः का 108 बार जाप करके दुर्गा माता को मीठे पान का भोग लगाना। Scorpio वृश्चिक, आपके लिए शुक्र सप्तम भाव के और बारहवें घर के स्वामी हैं और बृहस्पति के साथ योग पंचम में कर रहे हैं। एक तो दोनों अपने आप में लक्ष्मी के कारक हैं, अलग अलग तरह से हैं, लेकिन धन के कारक दोनों ही हैं और पंचम में बैठे हैं जो लक्ष्मी स्थान है। धन में अचानक से वृद्धि हो सकती है। दोनों मिलकर ग्यारहवें घर को देखेंगे जो लाभ स्थान है, लाभ अचानक से बढ़ेगा, इनकम के सोर्सेज बढ़ सकते हैं। आप कुछ नया बिजनेस या डुअल इनकम अर्न करना चाहते थे कि आपकी जॉब है या बिजनेस है, आप चाहते थे कि कोई सेकंड सोर्स ऑफ इनकम भी बन जाए, उसके लिए आइडियाज़ बहुत अच्छे आएंगे और वो आइडियाज़ का आप लाभ भी उठा पाएंगे। पंचम भाव है, शेयर मार्केट आदि से पैसा कमाने के लिए बहुत अच्छा है। और सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है, दो शुभ ग्रह पंचम में है, पंचम के स्वामी पंचम में है। कंसीविंग के लिए, यानी कि वह कपल्स जो फैमिली प्लानिंग के लिए ट्राई कर रहे थे, उनके लिए ये समय बहुत अच्छा है। तो ये बहुत शुभता आपके लिए देता हुआ जा रहा है। देखिए शुक्र आपके लिए क्योंकि सॉरी बृहस्पति आपके लिए क्योंकि पंचम के ही स्वामी है तो ऑलरेडी वो राजयोग बना रहे हैं और यहाँ पर उनका योग शुक्र के साथ है जो केंद्र के स्वामी है, तो ये भी एक राजयोग बन रहा है। और बृहस्पति क्योंकि लग्न को देखेंगे और शुक्र की शुभता भी उनके अंदर आ चुकी है, यानी कि आने वाला जो एक महीना है आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। भाग्य का साथ मिलेगा, जीवन में आगे बढ़ पाएंगे, नई चीज़ें सीख पाएंगे, नए एक्सपीरियंसेस गेन कर पाएंगे। और पंचम भाव में है तो रिलेशनशिप स्टार्ट करने के लिए भी बहुत अच्छा समय है। और क्योंकि शुक्र सप्तम के स्वामी है, वह कपल्स जो रिलेशनशिप में थे लेकिन कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ की तरफ नहीं बढ़ पा रहे थे, या तो खुद ही की सहमति नहीं हो रही थी या घर वालों की सहमति नहीं हो रही थी, उन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए समय बहुत अच्छा है। पंचम भाव थॉट प्रोसेस का है, नए नए आइडियाज़ आएंगे, क्रिएटिव रहेंगे, पॉजिटिव थिंकिंग आपकी ओवरऑल रहेगी। तो आपके लिए जो शुक्र का राशि परिवर्तन है बहुत अच्छा दिख रहा है। आ, क्योंकि ये स्थान सप्तम से ग्यारहवां है, आपके पति या पत्नी की इनकम अचानक से बढ़ सकती है। स्टूडेंट्स के लिए बहुत अच्छा है। करियर में थोड़ी प्रॉब्लम आ सकती है, कोई ऑफिस पॉलिटिक्स आपके खिलाफ हो सकती है, स्पेशली आपके मैनेजमेंट से भी प्रॉब्लम हो सकती है और आपके जो इमीडिएट बॉसेस हैं उनके साथ भी आपके थोड़े इश्यूज हो सकते हैं। तो ओवरऑल देखूँ तो आपके लिए बहुत शुभ दिख रहा है। स्टूडेंट्स के लिए तो और कपल्स के लिए जो फैमिली प्लानिंग करना चाहते थे उनके लिए तो सबसे अच्छा दिख रहा है, सबसे शुभ दिख रहा है। इस समय का लाभ उठाइएगा। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग थोड़े तंग कर सकते हैं, हार्मोनल प्रॉब्लम तंग कर सकते हैं। उपाय यह है कि आपको ओम शुक्राय नमः मंत्र का जाप करके दुर्गा माता को खीर का भोग लगा। चलते हैं धनु यानी कि Sagittarius की तरफ। आपके लिए शुक्र चौथे घर में आ जाएंगे, उच्च के हो जाएंगे और यहाँ पर लग्न के स्वामी और चौथे घर के स्वामी के साथ बैठेंगे, जो कि ऑलरेडी अपनी राशि में है, पंच महापुरुष योग बनाकर बैठे हैं। शुक्र भी पंच महापुरुष योग बना रहे हैं। शुक्र के पंच महापुरुष का नाम है मालव्य, बृहस्पति के पंच महापुरुष का नाम है हंस। तो ये समय तो आपके लिए बहुत अच्छा दिख ही रहा है। शुक्र आपके लिए लाभ स्थान के स्वामी है और शुक्र छठे घर के स्वामी है। लाभ स्थान के स्वामी का चौथे घर में आना यानी कि घर में खुशी आएंगी, प्रॉपर्टी बना सकते हैं आप, अपनी प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, वाहन खरीद सकते हैं, हर चीज़ के लिए समय बहुत अच्छा दिख रहा है। क्योंकि ये जो भाव है ये चौथा भाव है, सप्तम से दसवां स्थान है। आपके पति या पत्नी के करियर में कोई प्रॉब्लम आ रही थी उसको दूर करने के लिए अच्छा समय है। घर के इश्यूज को सॉल्व करने के लिए, घर में लड़ाई झगड़े हो रहे थे उनको सॉल्व करने के लिए अच्छा समय है। आपके माता जी की सेहत अगर खराब चल रही थी उसको ठीक करने के लिए बहुत अच्छा समय है। इसके साथ ही क्योंकि शुक्र छठे घर के स्वामी चौथे घर में है, कोई प्रॉपर्टी का वाद विवाद चल रहा था उसको सॉल्व करने के लिए भी समय बहुत अच्छा है। जब केंद्र में इतनी शुभता रहती है, केंद्र क्या है, केंद्र को विष्णु स्थान भी कहा जाता है, स्टेबिलिटी कहा जाता है। केंद्र अगर अच्छे हैं तो जीवन में स्टेबिलिटी रहती है। तो अभी केंद्र आपके बहुत अच्छे हो गए, केंद्र में शुभता दिख रही है और ये दोनों मिलकर दसवें घर को भी देख रहे हैं, यानी कि करियर में भी आगे बढ़ने के लिए बहुत अच्छा है। चौथा भाव इमोशंस का है, बहुत अच्छा फील करेंगे क्योंकि शुक्र शादी के कारक हैं, लग्न के स्वामी बृहस्पति हैं। जिनकी शादी नहीं हो रही थी आराम से हो सकती है, शादी की प्रॉब्लम आ रही थी वो सॉल्व हो सकती है, घर वालों की रजामंदी नहीं मिल रही थी वो प्रॉब्लम भी बहुत आराम से सॉल्व हो सकती है। तो ये समय आपके लिए बहुत ही ज़्यादा शुभ दिख रहा है, समय का लाभ उठाइएगा। हर तरफ से शुभता ही आती हुई दिख रही है। इस समय को ऐसे ही वेस्ट मत कीजिएगा। करियर हो, बिजनेस हो, लव लाइफ हो, मैरिड लाइफ हो, हर चीज़ में ये जो समय है बहुत अच्छा है। जैसा मैंने कहा, केंद्र आपके बहुत शुभ है। इस समय केंद्र में बहुत अच्छे एक इम्पैक्ट बना हुआ है, तो जीवन में स्थिरता ही रहेगी। जहाँ तक सेहत की बात है, आपको आँखों के रोग और चेस्ट की प्रॉब्लम, अगर एस्थमा आदि है तो थोड़ी सी दिक्कत बढ़ सकती है। उपाय है कि आपको ओम दैत्य गुरुवे नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करके लक्ष्मी जी को खीर का भोग लगाना है। मकर Capricorn, आपके लिए शुक्र योग कारक हैं, दसवें घर के स्वामी हैं और पंचम के स्वामी हैं और बृहस्पति के साथ उनकी युति हो रही है और तीसरे भाव में हो रही है। अ, सबसे पहले तीसरे भाव में जब अच्छे ग्रहों का प्रभाव होता है तो साहस बढ़ता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है, लेकिन वो कभी भी दुस्साहस में कन्वर्ट नहीं होता, या एक्साइटमेंट भी बढ़ता है तो ओवर एक्साइटमेंट में कन्वर्ट नहीं होता। उसके साथ ही व्यक्ति की स्किल्स बढ़ती हैं, या ऑलरेडी आपके पास कोई स्किल्स हैं उसका आप लाभ कमा सकते हैं। आपके लिए समय बहुत अच्छा दिख रहा है। अ, क्योंकि शुक्र दसवें के स्वामी है, बृहस्पति के साथ योग है जो बारहवें के स्वामी है। जो लोग जॉब बाहर ढूंढ रहे थे देश से, उनके लिए बहुत अच्छा समय है। और आप अगर देश से बाहर यात्रा के लिए भी जाना चाहते थे उसके लिए भी समय अच्छा है, क्योंकि बृहस्पति आपके लिए बारहवें घर के स्वामी हैं और उनका योग हो रहा है शुक्र के साथ तीसरे घर में, तो विदेश यात्रा के लिए बहुत अच्छा समय है। और क्योंकि यहाँ पर शुक्र पंचम भाव के भी स्वामी है, वो स्टूडेंट्स जो विदेश जाना चाहते थे उनके लिए भी बहुत अच्छा समय है। तीसरा भाव कहीं ना कहीं डॉक्यूमेंटेशन के लिए भी आ जाता है, तो अगर कोई डॉक्यूमेंटेशन की प्रॉब्लम चल रही थी, आपके वीज़ा प्रॉब्लम आ रही थी, इमिग्रेशन में कोई डॉक्यूमेंटेशन प्रॉब्लम थी, या ओवरऑल जीवन में कोई डॉक्यूमेंट्स की प्रॉब्लम आ रही थी, उन चीज़ों को सॉल्व करने के लिए भी ये बहुत अच्छा समय है। तीसरा भाव जब अच्छी तरह से इम्पैक्ट होता है, व्यक्ति आगे बढ़ता है, आगे के बारे में सोचता है, उसके जीवन में एक गति, एक लय आ जाती है। ये आपके लिए बहुत अच्छा दिख रहा है, क्योंकि दसवें घर के स्वामी हैं, छठे में, दसवें से छठे में बैठे हैं, लग्न से तीसरे में बैठे हैं। ऑफिस पॉलिटिक्स को बहुत अच्छी तरह से टैकल कर लेंगे। कार्य क्षेत्र में चैलेंजेस अवश्य आएंगे, लेकिन आप उन चैलेंजेस को अच्छी तरह से यूज़ करते हुए अपने ही फेवर में कुछ कर लेंगे। तो आपके लिए हर तरफ से अच्छा दिख रहा है। सप्तम से नवम में ये योग बन रहा है, यानी कि आपके मैरिड लाइफ के लिए अच्छा है, आपके पार्टनर का, लाइफ पार्टनर का भाग्य उदय हो सकता है, और जो लोग बिजनेस करते हैं उनका भी भाग्य साथ देगा। पंचम से ग्यारहवें में है, रिलेशनशिप के लिए भी अच्छा है, और स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली ये समय बहुत अच्छा है। वह स्टूडेंट जो जॉब ढूंढ रहे थे, ये दोनों मिलकर क्योंकि भाग्य स्थान को देख रहे हैं, ये भी साफ बता रहा है कि भाग्य भी आपका बहुत साथ देने वाला है। तो ओवरऑल शुक्र का ये राशि परिवर्तन, बृहस्पति के साथ योग आपके लिए बहुत अच्छे प्रभाव देने वाला है। इस समय का आपको बहुत लाभ उठाना है। अगर सेहत की बात करूं तो गले के रोग तंग करेंगे, स्पेशली अगर थायराइड आपको है बहुत दिक्कत हो सकती है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा और दुर्गा चालीसा का दो दो बार पाठ करके माता को खीर का भोग लगाना है। कुंभ Aquarius, आपके लिए तो शुक्र का राशि परिवर्तन बहुत शुभ दिख रहा है। एक तो शुक्र आपके योग कारक हैं, भाग्य स्थान के और चौथे घर के स्वामी हैं, धन स्थान में जा रहे हैं।
योग कारक जिस भी स्थान में जाता है उस स्थान की वृद्धि करता है, उस स्थान को एक्टिवेट कर देता है। धन स्थान एक्टिवेट हो रहा है। दूसरा स्थान आपके लग्न से भी दूसरा है, यानी कि आपकी पूरी जीवन में जो भी बाधाएं आ रही थी उनको दूर करने के लिए, अपने जीवन की वृद्धि के लिए, न केवल धन की वृद्धि के लिए, अपने पूरे जीवन की वृद्धि के लिए ये जो एक महीने का समय है बहुत अच्छा है। धन बढ़ेगा, इनकम के सोर्सेज बढ़ेंगे, रुका हुआ पैसा वापस आएगा, कोई ऋण था उससे मुक्त होने का मौका मिलेगा और सेहत भी यदि खराब चल रही थी तो उसमें भी कुछ सुधार देखने को आपको मिल सकता है। शुक्र क्योंकि भाग्य स्थान के स्वामी है, धन स्थान में जा रहे हैं, भाग्य साथ देगा धन कमाने के लिए। शुक्र क्योंकि चौथे घर के स्वामी है, कुटुंब स्थान में जा रहे हैं, साफ बता रहा है कि ना केवल आपका, आपके घर वालों के लिए भी समय बहुत अच्छा है। घर के सदस्यों की इनकम में भी ग्रोथ हो सकता है, वो आपके पति हो, पत्नी हो, बच्चे हो, कोई भी हो, जो आपकी इमीडिएट फैमिली है उनकी इनकम में ग्रोथ होगा। वाणी से संबंधित कुछ भी कार्य करते हैं उसमें लाभ मिलेगा और ओवरऑल आपके जीवन में बहुत शुभता दिख रही है। ये जो स्थान है ये सप्तम से अष्टम है, यानी कि मैरिड लाइफ में स्टेबिलिटी रहेगी। आ, उसके साथ ये स्थान चौथे से ग्यारहवा है, प्रॉपर्टी से कुछ ना कुछ लाभ अर्जित करने के लिए समय बहुत अच्छा है। यहाँ पे शुक्र आपके लिए बृहस्पति जो कि बहुत अच्छे धन कारक है, क्योंकि धन स्थान और लाभ स्थान दोनों के स्वामी हैं। केवल दो लग्नों के साथ ऐसा होता है, मैं कई बार बता चुका हूँ, सिंह और कुंभ, जिनके धन स्थान और लाभ स्थान के स्वामी एक ही हैं। सिंह के लिए बुध बनते हैं और कुंभ के लिए बृहस्पति। तो शुक्र का उनके साथ योग यानी कि धन बहुत तेजी से आपके जीवन में आ सकता है। इस समय आपकी अगर कोई भी अच्छी दशा अंतर्दशा चल रही है, बृहस्पति की, शुक्र की, शनि की या फिर अच्छे बैठे राहु की, अचानक से आपको धन में वृद्धि देखने को मिलेगी। तो ओवरऑल बहुत अच्छा समय है। शादी अगर नहीं हो रही थी तो उसके लिए भी समय अच्छा है, क्योंकि शुक्र जो है वो खुद शादी के कारक हैं और क्योंकि सप्तम से अष्टम में हो रहा है और फैमिली की रजामंदी अगर नहीं हो रही थी शादी के लिए तो उस चीज़ को भी सॉल्व करने के लिए बहुत अच्छा समय है। स्टूडेंट्स जिनकी जॉब नहीं लग रही थी उनके लिए बहुत अच्छा समय है और बिजनेस में तो अचानक से आपको लाभ मिल सकता है। तो हर तरफ से बहुत अच्छा दिख रहा है। एक नेगेटिव पॉइंट जो मुझे बस दिख रहा है कि आपके खर्चे थोड़े बढ़ेंगे और आप जानबूझकर कई जगहों पर ज़्यादा खर्चे करेंगे। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग तंग करेंगे। उपाय यह है कि आपको ओम शुभ गुणाय नमः, ओम शुभ गुणाय नमः इस मंत्र का 108 बार जाप करके और लक्ष्मी माता को किसी भी मिठाई का भोग लगाना है। Pisces मीन आपके लिए तो सबसे अच्छा जो प्रभाव है वो दिख रहा है शुक्र के राशि परिवर्तन का। कारण क्या है, एक तो आपके लग्न में ही आपके उच्च के हो रहे हैं, एग्जॉल्टेड हो रहे हैं, पंच महापुरुष योग बना रहे हैं मालव्य, इसके साथ ही बृहस्पति के साथ उनकी युति हो रही है। बृहस्पति ऑलरेडी पंच महापुरुष योग बनाकर बैठे हैं। दो पंच महापुरुष योग बनाते हुए ग्रह लग्न में है।
और दो नैसर्गिक ग्रह लग्न में हैं। ये दो ऐसे ग्रह हैं जिनमें से अगर एक भी लग्न में होता है तो कुंडली के कई दोष खत्म हो जाते हैं। मेरे पास कई कुंडलियां हैं, मैं पहले भी बता चुका हूं, जो कई दरिद्र योग, अरिष्ट योग, बुरे योगों के साथ है, लेकिन इन दोनों में से एक ग्रह लग्न में है तो उस व्यक्ति का जीवन बहुत अच्छा जाता है। रुकावटें आती हैं लेकिन ये दोनों मदद करते हैं। और ये जो एक महीना है ये आपके लिए कि दोनों ही ग्रह लग्न में रहेंगे, तो इस समय का लाभ उठाइएगा। बृहस्पति लग्न के स्वामी हैं और शुक्र के साथ उनका योग हो रहा है, यानी कि धन बढ़ेगा। दोनों ही धन के कारक हैं, अलग अलग थोड़ा सा उनका एक तरीका होता है धन देने का, लेकिन धन बढ़ेगा, ऐश्वर्य बढ़ेगा, कीर्ति बढ़ेगी। और शुक्र आपके तीसरे घर के स्वामी है, साहस पराक्रम बढ़ेगा, स्किल्स बढ़ेंगे और यात्रा के आपके योग बनते हैं। शुक्र अष्टम के स्वामी है, लग्न में आकर उच्च के हो रहे हैं। अचानक से कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है, अचानक से धन आ सकता है, अचानक से धन के सोर्सेज बढ़ सकते हैं। बृहस्पति आपके लिए लग्न के साथ साथ दसवें घर के स्वामी हैं, तो ये भी बता रहा है कि करियर में भी आपको कोई बहुत अच्छी न्यूज़ प्राप्त हो सकती है। शुभता रहेगी ओवरऑल, सेहत बेटर हो सकती है। अगर सेहत खराब चल रही थी बहुत लंबे समय से तो सेहत भी इस समय में आपकी बेटर हो सकती है। दोनों केंद्र में बैठे हैं, केंद्र स्थिरता देते हैं, तो एक स्थिरता आती हुई दिख रही है, शुभता दिख रही है, भाग्य का साथ भरपूर मिलेगा। यहां से बैठकर दोनों सप्तम भाव को देख रहे हैं। बिजनेस के लिए बहुत अच्छा है, शादी के लिए बहुत अच्छा है, यानी कि जिनकी शादी नहीं हो रही थी बहुत आराम से योग बनेंगे, बहुत अच्छे योग बनेंगे। और जिनकी मैरिड लाइफ में बहुत प्रॉब्लम चल रही थी, बहुत आराम से चीज़ें सॉल्व हो सकती हैं। तो आपके लिए शुक्र का राशि परिवर्तन बहुत अच्छा दिख रहा है। पंचम से नवम में है, संतान प्राप्ति के योग बन रहे हैं। पंचम से नवम में है, रिलेशनशिप के लिए बहुत अच्छा है। जिनके रिलेशनशिप में प्रॉब्लम आ रही थी या नया रिलेशनशिप स्टार्ट करना था, दोनों ही चीज़ों के लिए बहुत अच्छा है। करियर के लिए तो मैं बता ही चुका हूं कि बहुत शुभ प्रभाव मिलेंगे। <clears throat> तो आपके लिए शुक्र का जो ये राशि परिवर्तन है बहुत अच्छे प्रभाव देता हुआ दिख रहा है। पैसा आएगा, धन आएगा और ऐश्वर्य बढ़ेगा। हर तरफ से शुभता ही दिख रही है। इस समय का लाभ उठाइएगा। जहां तक एक नेगेटिव पॉइंट मैं कह सकता हूं वो ये है कि खर्चीले बहुत हो जाएंगे और ओवर कॉन्फिडेंस आ सकता है। इन दोनों चीज़ों से थोड़ा बच के रहिएगा। सेहत के हिसाब से हार्मोनल प्रॉब्लम तंग करेगी और सर की प्रॉब्लम तंग करेगी। वेट अचानक से आपका बढ़ सकता है। उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है और ओम शुक्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करके लक्ष्मी जी को खीर का भोग लगाना है। आशा करता हूँ शुक्र राशि परिवर्तन का ये वीडियो आपको पसंद आएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए।